हलो फ्रेंड वेल्कम ट अनादर वीडियो अगर आज हम डीटेल्स अनलीस करने वाले पीडिलाइट इंड्री लिमिटेट के बारे यस्टरडे स्टॉक ने अपने रिजल्ट को डिक्लियर किया है अज प्रीड वीटेट कर रहा है अगर इस प्रीडिक्लियर थोड़ा थोड़े एक्सपेंसिब बनाता है अगर अगर पीयर के साथ भी कंपेर करें तो मार्केट का वाई यह नंबर वन कमपनी है इन इस पर्टिकुलर सेगमेंट मार्केट कप 1,22,795 करोर अगर इस पर्टिकुलर स्टोक के हम कुछ और इंपरेंट फंडमेंटल चीज़ों को डीटेल्स में देखे अस यू कन सी केमिकल सेक्टर में जितने भी प्यर से उसमें इसके बाद आता है एसरेफ देन आर्थी इंडेस्टर को जबर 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 रिटान दियाए बाट लास्ट एक दो माहिने से सारे स्टॉक में में करेक्शन देखा क्यूंकि जो रेजल्ट आ रहे है मार्जिन का प्रेशार है एंड रेजल्ट उतनी बढ़िया नहीं आ रहे है जिस कारण सब इस टॉक में हमें करेक्शन भी देखा एंड पीडिलाइट के जो रेजल्ट है वो कंपरिंग इट्स पियर्स अच्छे रहे अगर हम इस पर्टिकुलर कंपानी के रेजल्ट को दे 259 करोर VS 299 करोर हाला के December 2020 में 573 करोर का अपरेश परेटी करोर.. को नेट प्रपोपि भी क्वार्टन कोर्ति कार्टन हा हाला कि फिर्टन पर बेंडीच रहा थो काइन पर फिर्टन कार्टन क मानि पर और अगर हम इस कंपनी के पियर्स के साथ भी की पास सेंटी कि में प्रणागों है में इस कंपनी का जो सब्सेंघज है यानि रिलेटिव स्टेंट इंडेक्स और मनीफ्रो इंडेक्स 70 को स्टॉक ओवरबट हो जाये 30 की नीचे ओवर्सोल रसाइए में इसका स्कोर है 48.3 और में 36 यानि यानि रसाइन अमेफाइ में कभी भी यह स्टॉक ओवरबट जोन के करिब तो नहीं है बट यह ओवर्सोल जोन के करिब है अकॉडिंट अच्छे होते हैं किसी कमपनी के तो अबियस्ति उसमें में बहुत जादा डाउनसाइड देखने को नहीं मिलता बट सबसे प्रॉब्ले यह प्रॉट आए इसी जो हार रेजल्ट के बाद मार्केट इसको उतना जादा रिगोर्ड नहीं दिया हालाके अज जु निप्ती का टेन इपो तोरा विख नेगेटिव है बाट इनसेड़ आप अपट अप्ट आप अल्ली टू परसेंट एस्टोक अज़ अब यहाद अगर इस पर्टिकुला स्टॉक क्या हम 30-day 50-day 100-day 200-day simple and explanation moving average वो देखे तो stock is above all simple and explanation moving average 20-day 50-day 100-day 200-day जितने भी simple and explanation moving average सभी के उपर stock at that moment rate खाना है and 2400 is a very important breakout क्योंकि 2400 is a 30-day simple moving average support 50-day simple moving average 2385, 20-day expression moving average 2378, 50-day expression moving average 2361 यानि 2400 के नीचे अगर यह stock जाता है so next 50 rupees यापी next 2% का range उसमें बहुत सारे simple and expression moving average को stock hit करेगा so 2400 is a very important level उसके बाद 2350 and 2300 जिसमें 100-day simple and expression moving average भी सामीले 200-day simple and expression average 2075 यानि 2100 यानि 2100, 2300, 2400 जी जादा very important support हाला के अगर result किसी कंपणी का अच्छा रहा था valuation expensive होने के बाबजी उतना जादा downside हमें देखने को नहीं मिलता बाद फिर भी आपको 2400, 2350 and 2300 इन तीनों चीजों को ध्यान पर रखना पड़ेगा सबसे कड़ी जो support है वो 2365 का है हाला के 2388 जो है इस resistance को भी stock ने ब्रेक किया है आप 2400 के range को ध्यान से देखिए अगर इसके नीचे आप है सब्सक्राइब का ट्रेंड है वो थोड़ा नेगेटिव है यह था ओबरॉल पीडिलाइट इंडेस्टी को लेके बेरा कैनार्टिस वीडियो रखना भी अच्छे लगे चानल को लाइक सब्सक्राब और शेर काना बिल्कुल मत भुलिए से वे इन नेक्स वीडियो गाइस तिल और गुड़ाइ